हेलो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे दोस्तों बिक्वेस्ट, जिसे लिखा था Eunice de souza ने। उन्होंने इसमें एक बिक्वेस्ट दिखाया है, यानी एक त्याग दिखाया है। तो त्याग कौन कर रहा है यहाँ पे? तो एक लेडी कर रही है, एक औरत कर रही है। और वो क्या त्याग करती है अपने जीवन में, कैसे वो इस मेल डोमिनेटेड सोसाइटी के बीच में अपनी इच्छाओं को, अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को कैसे वो दान में दे रही है, अपने दिल के रूप में वो दे रही है कि मेरी जो इच्छाएँ थी वो मेरे दिल में थी, वो तुम ले लो, मुझे नहीं चाहिए। ऐसा वो क्यों कर रही है, आइए देखते हैं। जिस पोएम को आज हम पढ़ने जा रहे हैं उसे पब्लिश कराया गया था 1990 में, और किसमें पब्लिश कराया गया था? वे ऑफ बिलोंगिंग में। 21 लाइनों की यह पोएम है जिसे 5 स्टैंजाज में बांटा गया है। यह एक लिरिकल पोएम है और इसकी थीम ले ली जाए तो वो थी patriarchy, womanhood, convention versus individual. तो ये थी पोएम के बारे में दोस्तों। अब आइए हम स्टार्ट करते हैं पोएम पर। पहले हम जान लेते हैं Eunice de souza के बारे में कि उन्होंने यह पोएम क्यों लिखी और किस लिए लिखी। Eunice de souza, जिनका जन्म हुआ था 1 अगस्त 1940 में, और यह एक English language, Indian English language की पोएट थी। लिटरेरी में इनका बहुत बड़ा योगदान था, क्रिटिक्स और नॉवलिस्ट भी रही ये। इन्होंने फेमस वर्क्स दिए, वो थे women in Dutch painting, way of belonging और डेंजर लुक जैसी कई फेमस वर्क इन्होंने अपने जीवन काल में दिया। और इसके बाद उन्होंने हमें 29 जुलाई 2017 अभी हाल ही में छोड़ दिया, यानी वो नहीं रही। यह हुआ पोएट के बारे में। अब आइए हम जानते हैं इस पोएम का मीनिंग और लाइन बाय लाइन इसे पढ़ेंगे। Eunice de souza कहती हैं अपने फर्स्ट लाइन में, in every Catholic home there's a picture of a Christ holding his bleeding heart in his hand. I use to think if. तो यहाँ पे वो कह रही है कि हर कैथोलिक घर में एक पिक्चर होता है। तो वो एक कैथोलिक, एक क्रिश्चियन थी, तो उन्हें पता था कि हर क्रिश्चियन के घर में एक पिक्चर होता है जीसस क्राइस्ट का। जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं, वो अपने हार्ट को अपने हाथों में लिए रहते हैं और उनके चेस्ट से ब्लीडिंग हो रही होती है। अब पोइट हमें ये जीसस क्राइस्ट की मूर्ति के बारे में इसलिए बता रही है क्योंकि पोइट अपने आप को जीसस क्राइस्ट से कंपैरिजन करती है कि किस तरह जीसस क्राइस्ट अपने पूरे ज़िंदगी में ह्यूमंस की भलाई के लिए सोचते रहे और ह्यूमंस को बेहतर बनाने की कोशिश करते रहे, पर उनको क्या मिला, इसके कारण उन्हें बहुत ही दर्द सहना पड़ा और वो हमेशा दुखों से घिरे रहे। तो उसी तरह वो कहती है कि मैं भी दुखों से घिरी हुई हूँ, पर मेरी एक अलग कारण है।
दुखों से घिरने की। मेरा कारण यह है कि मैं इस पैट्रियार्कल सोसाइटी, यानी जो मेल डोमिनेटेड सोसाइटी है, यानी कि पुरुष प्रधान, उसके कारण उन्हें बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ा है। आई यूज टू थिंक, ओह, इसका मतलब यह है कि मुझे वो जो तस्वीर जब मैं देखती थी तो मुझे घिन आती थी कि कैसे जीसस क्राइस्ट को इतना दुखियारा बनाया गया और कैसे उनके हार्ट से खून निकाला हुआ दिखाया जा रहा है। पर अब मैं समझ गई कि वो ऐसा क्यों दिखाया जा रहा था, क्योंकि जब अंदर से तकलीफ़ होती है तो दिल जो है वो रोता है, और वो कैसा रोता है, खून के आंसू। अब पोएट आगे लिखती है, the only person with whom I have not exchange confidence is my hair dressers. तो इन लाइनों में पोएट यह कहना चाह रही है कि मैं सिर्फ एक ही व्यक्ति से अपने विचारों को नहीं शेयर करती। अब वो कौन व्यक्ति है, तो वो व्यक्ति है नाई, जो उनके बालों को शेप देता है। उसे छोड़कर मैं अपनी जो परेशानी है वो दुनिया पे दिखाती हूँ। मतलब वो कॉन्फिडेंस से अपनी चीज़ों को दिखाती है, जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हो, वो कॉन्फिडेंस से बता रही है दुनिया को कि किस तरह मेल डोमिनेटेड सोसाइटी हम पर दबाव डालती है, विमेंस पे दबाव डालती है, और विमेंस को उसका अपना इक्वल राइट कभी नहीं मिलता मेल के जैसा। और वो ये चीज़ें कॉन्फिडेंसली बताती है, फुल कॉन्फिडेंस के साथ बताती है, और दुनिया को वो आईना भी दिखाती है कि क्या हो रहा है विमेंस के साथ और कैसा मेल डोमिनेटेड सोसाइटी हम विमेंस पे जुल्म ढा रहा है। इसके बाद वो आगे लिखती हैं, Someone recommends stern standard, others say floating alone. He says, take it as it comes, meaning of course as he hand it out. यहाँ पे फर्स्ट लाइन में पोएट जो है वो अपनी सोच नहीं समाज की सोच बताना चाह रही है और कह रही है कि कुछ लोग सम रिकमेंड, कुछ लोग मुझे रिकमेंड करते हैं कि जो समाज में चल रहा है वैसा तुम भी चलो, यानी कि मेल डोमिनेटेड सोसाइटी है तो वैसा ही रहो। और अदर्स कहते हैं, अदर्स से फ्लोट अलोन, अदर्स का कहना है कि जो हो रहा है उसे होने दो, अकेला मत फ्लोट करो, यानी अकेले मत तैरो। तुम ये मत सोचो कि तुम्हारे ही साथ ऐसा हो रहा है, सबके साथ ऐसा हो रहा है, तो चुपचाप इसे सहो, इसके खिलाफ मत जाओ।
वरना तुम एक अकेली हो जाओगी, फ्लोट करोगी अकेले, तुम्हारे साथ समाज नहीं रहेगा क्योंकि तुम समाज से भिन्न सोचती हो। He say take it as it comes. यहाँ पे ही का प्रयोग जीसस क्राइस्ट के लिए किया जा रहा है और वो कह रही है कि जीसस क्राइस्ट भी लोगों को यही कहा करते थे कि जो मिला है वो भगवान की इच्छा है और जो मिल रहा है उसे चुपचाप प्राप्त करो और उसके साथ रहो, क्योंकि भगवान की इच्छा के विरुद्ध तुम नहीं जा सकते। पर यहाँ पे पोइट हमें यह कहना चाह रही है कि मैं इसे कैसे मान लूँ कि ये भगवान की इच्छा है कि वो औरतों को दबा कर रखें, यानी कि मेल डोमिनेटेड सोसाइटी एक भगवान की इच्छा कैसे हो सकती है। इसके बाद पोइट लिखती हैं, I wish I could be wish women smiling endlessly vigorously like a plastic flower saying child learn from me. I wish I could be a wish women. यहाँ पे पोइट ये कहती हैं कि कि काश मैं एक विश वुमेन होती और जैसा मेल डोमिनेटेड सोसाइटी बताना चाह रही है, मुझे बनाना चाह रही है, मैं भी वैसा ही होती और और औरतों के जैसा कि जैसा वो विश करते मैं वैसा वैसा करती। Smiling endlessly velociously like a plastic flower. Smiling endlessly यानी अंत तक मैं मुस्कुराती रहती, वेसली लाइक अ प्लास्टिक फ्लावर। और कैसा प्लास्टिक फ्लावर, जैसा प्लास्टिक फ्लावर कभी मुरझाता नहीं, ना उसे पानी दो ना कुछ देना पड़ता है, उसी तरह मैं रहती जिसमें कोई भी खुशबू नहीं होती, बस मैं सामने मुस्कुराती रहती और जैसा लोग कहते वैसा मैं करती रहती। Saying children learn from me, और मैं अपने बच्चों से ये कहती कि मुझसे सीखो कि किस तरह झगड़े को शांत किया जाता है अपने आप को दबाकर, और जो सोसाइटी चाह रही है वो हमें करना पड़ता है, जैसा सोसाइटी कह रही है वैसा करना पड़ता है, और तुम्हें भी यही करना चाहिए। देखो मेरे कारण झगड़े नहीं हो रहे हैं, मैं एक अच्छी माँ हूँ, अच्छी बीबी हूँ और अच्छी बेटी भी, और ये सब चीज़ें मैं अपने बच्चों में भी डालती ताकि वो भी सोसाइटी से लड़े नहीं, जैसा उन्हें सोसाइटी कहे वैसा वो करते जाएं। तो इस स्टैंजा में पोएट अपने विशेष को बता रही है कि क्या आप यही चाहते हैं कि हम दब कर रहें। और इसके बाद वो लिखती है, it's time to perform an act of charity to myself, bequeath the heart like a spare kidney, preferably to an enemy. It's time to perform act like a charity to myself, यानी मैं अब ये समय आ गया है कि मैं इस सोसाइटी को एक चैरिटी की तरह देखूँ और अपना दान दे दूँ, मतलब अपनी चीज़ों का दान दे दूँ। Bequeath the heart like a spare kidney, और मैं अपनी जो दिल है उसे दान में दे देती हूँ, जैसे कि वो मेरे शरीर का एक स्पेयर किडनी हो। जैसे दो किडनियाँ होती है तो एक किडनी हम दे सकते हैं किसी को, उसी तरह वो अपने दिल को देना चाहती है। क्यों देना चाहती है? क्योंकि उस दिल में उनकी इच्छाएँ हैं, उनका उम्मीद है कि एक दिन मेल और फीमेल बराबर होंगे, मेल डोमिनेटेड सोसाइटी नहीं होगी, पर सोसाइटी ऐसा नहीं चाहती है, इसलिए वो अपने दिल यानी अपनी इच्छाओं को, जो कि सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, जितना दिल इम्पोर्टेंट होता है उतना ही उनकी इच्छाएं भी उनके लिए इम्पोर्टेंट हैं, अपने जीवन की तरह। और अब वो उसे देना चाह रही है ऐसे मानो वो कोई ज़रूरी चीज़ नहीं है। और वो किसे देना चाह रही है? परफेबली टू एन इनेमी, और किसे दे दूं? अपने दुश्मन को दे दूं। दुश्मन कौन है? यह समाज। यह समाज मुझे चाहता है कि मैं एक विश वुमेन बनूं, जैसा वो विश करे वैसा मैं औरत बनूं और वैसा ही करूं जैसा वो चाह रहे हैं। तो मैं इस अपने हार्ट, अपनी इच्छाओं को बिक्वेट करती हूँ, दान में देती हूँ, और मैं वैसी बन ही जाती हूँ जैसा ये समाज चाहता है कि जो वो विश करे, जो वो कहे, वो मैं सही मान लूँ। और यही थी दोस्तों यह पोयम बीक्वेस्ट। आपने मुझे पूरा सुना, इसके लिए धन्यवाद। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट स्टोरी में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद दोस्तों। और सब्सक्राइब करना ना भूलें, आप सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं, प्लीज़ do subscribe.